राम राम सा pari tandi vlogs में आपका हार्दिक स्वागत है और ये है कूड़ गांव का वीर तेजाजी महाराज का मंदिर। और मैं आई हूँ यहाँ पर गांव में, मंदिर के जस्ट सामने है बेकरी शॉप। तो यहाँ पर से केक लेने के लिए, वीडियो काफ़ी पुराना है लेकिन बहुत टाइम हो गए थे अपलोड, मतलब नेटवर्क की प्रॉब्लम थी गांव में, इस वजह से अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो मैं मेरी anniversary की खुशी में और मेरे youtube चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो गए हैं, तो उस खुशी में मैं आई हुई हूँ केक लेने के लिए। और जब यहाँ पर केक लेने के लिए आई तो यहाँ पर वैरायटी नहीं थी, इस वजह से मुझे एक ही केक से काम चलाना पड़ा। तो मैं अब एक ही केक लेके जाने वाली हूँ। हाफ के जी के दो केक थे यहाँ पर और वन के जी का एक ही केक था, तो मैंने सोचा चलो वन के जी वाला ही ले जाते हैं और उसी से हम सेलिब्रेट कर लेंगे फ़िलहाल के लिए। फिर आगे मेरे को अगर जोधपुर जाकर या फिर आसाम जाके मौका मिलता है तो मैं फिर से केक लाकर अच्छे से सेलिब्रेट कर लूँगी। तो यहाँ पर ये वाला केक लेके मैं जाती हूँ फटाफट से घर। और यहाँ पर कुछ सामान वो डेकोरेशन करने के लिए भी लेके आए थे, बलून, एक हैप्पी anniversary लिखा हुआ, तो वो सब भी हम लोगों को तैयारियाँ करनी है। और ढाई बज चुके हैं दोपहर के और शाम तक हमें जल्दी से सारा कुछ तैयारी करनी है। यहाँ पर कोई हेल्पर नहीं है, बस कविता, अनिल, मैं और आयुष मिलके सारा डेकोरेशन करने वाले हैं। और यहाँ पर केक पे कुछ लिखा हुआ भी नहीं था, तो मैंने सोचा चलो घर पर ही क्यों ना लिख दिया जाए, सिंपल केक कट करने से अच्छा कुछ तो लिख देते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख रही हूँ हैप्पी anniversary और उसी के साथ ही 1000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हुए हैं, तो मैं वो भी खुद ही लिख लूँगी। और आप लोग मेरे को कमेंट करके हैप्पी anniversary विश कर सकते हो। और ये केक मैं लेके आई हूँ गांव की शॉप से ही। और नेक्स्ट टाइम अगर मौका मिला तो 15 एडी का केक ला के मैं ज़रूर अच्छे से सेलिब्रेट करूँगी, बट अगर टाइम मिला तो, क्योंकि छुट्टी जब आते हैं तो टाइम बिल्कुल ही नहीं मिलता है। बहुत कुछ सोच के आते हैं कि ये करना वो करना, बट होता कुछ भी नहीं है। तो अभी फ़िलहाल चलो गांव में कुछ भी नहीं मिल रहा है, बट एक चीज़ की खुशी है कि चलो केक तो मिल ही गया। और अगर ये केक भी मुझे नहीं मिलता तो फिर मैं, अ, बिस्किट से केक ज़रूर बनाती कुकर में, क्योंकि मुझे केक बनाना आता है तो मैं बिस्किट से ही केक बना देती, बट मैं सेलिब्रेट ज़रूर करती, क्योंकि anniversary की खुशी तो है ही है, साथ ही मैं youtube पे 1000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो गए हैं, तो मेरी खुशी डबल हो चुकी है। तो यहाँ पर केक आ चुका है और मैं मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उन सभी का तहे दिल से शुक्रिया करना चाहती हूँ, मेरी youtube फैमिली का, जिन्होंने बहुत सपोर्ट किया, उसकी वजह से मेरे वन के सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो गए और वो मेरी anniversary वाले दिन हुए हैं। इससे बड़ी खुशी की बात तो कोई हो ही नहीं सकती।
और मैंने जब सुबह सासू माँ को ये सब बताया कि मेरे वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं यूट्यूब पे तो उन्होंने बोला कि मेरा बेटा बहुत लकी है तुम्हारे लिए और आज ही मेरा बेटा मिला था तुम्हें और आज ही के दिन तुम्हारे वन के भी कंप्लीट हो गए। तो ये बात तो बिल्कुल सच है, तांडी साहब बहुत लकी है मेरे लिए। तो यहाँ पे मैंने वन के सब्सक्राइबर और ऑन यूट्यूब ये लिख दिया है। अब मैंने सोचा चलो मेरे पास है तो मैं थोड़ा सा फ्लावर भी बना ही देती हूँ, बहुत सिंपल लग रहा है। तो यहाँ पे ऐसे ही फालतू दिमाग लगा रही हूँ मैं, फ्लावर बना रही हूँ। चॉकलेटी फ्लेवर का केक है ये और बच्चों को चॉकलेटी फ्लेवर बहुत पसंद आते हैं। और ये सब होने के बाद मैं लग गई हूँ माखन खाने के लिए, क्योंकि घर का गाय का शुद्ध माखन हो जाता है और घी बनाते हैं मेरी सासू माँ तो मेरे लिए माखन निकाल के रखते हैं स्पेशली, क्योंकि मुझे माखन बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो वो सब होने के बाद अब मैंने सोचा चलो कि अब हम डेकोरेशन कर लेते हैं फटाफट से। और यहाँ पर हमारे पास बलून फुलाने वाला पंप भी नहीं है, ये चीज़ मैंने पहले ही बता दी थी, बट कविता का बहुत ज़्यादा मन था कि आप अपनी anniversary सेलिब्रेट करो। अदरवाइज़ हम हलवा सब्जी थोड़ा सा खाना बनाते अच्छे से और बस नॉर्मल सेलिब्रेट करने वाले थे। बस कविता की जिद की वजह से हमने सोचा चलो सेलिब्रेट करते हैं और वन के सब्सक्राइबर थे तो फिर मेरा भी मन हुआ कि चलो आज ही सेलिब्रेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बच्चों ने बोला कि हम मुंह से फुला लेंगे बलून, बस आपको सेलिब्रेट करना है, बस हमें केक चाहिए। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मेरे तो मुंह में दर्द हो रहा है, बट मैं सारे बलून आप फुला के दे दो, मैं सब पे गांठ लगा दूँगी। तो सारे बलून बच्चों ने फुला दिए। उसके बाद यहाँ पे हम लोग हैप्पी anniversary जो लिखा हुआ है उसको हम यहाँ दीवार पे सेट करने वाले हैं। तो कविता मेरी करवा रही है हेल्प। अकेले तो कुछ भी नहीं हो पाता है, अगर किसी की हेल्प होती है तो काम बहुत ही इजी हो जाता है। तो यहाँ पे बस ज़्यादा कुछ डेकोरेशन नहीं करेंगे, नॉर्मल हैप्पी anniversary लगा के कुछ बलून लगा देंगे। और ये बलून तो बच्चों के खेलने के पर्पज़ से ही मैं लेके आई थी कि दो तीन बलून लगा देंगे, बाकी के बलून से बच्चे खेलते रहेंगे। तो बच्चों के लिए थोड़ा सा नया हो जाएगा, यहाँ पर बच्चों का टाइम पास भी हो जाएगा। और मैन मेरे बच्चों को शौक़ है कि ज्यों ही केक कट करेंगे तो सारे बलून हम फोड़ेंगे, तो वो शौक़ है मेरे बच्चों को, तो उस वजह से भी बलून हम इधर उधर सीढ़ियों पे कहीं भी लगा देंगे। पूरा डेकोरेशन होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि पूरा लुक कैसे लग रहा है। हैप्पी anniversary तो हमारा लग ही चुका है। यहाँ पर मैं तीन तीन बलून को सेट करके लगाऊंगी दीवार पे। बहुत सारे बलून फुला के रख दिए हैं बच्चों ने और मैं तीन बलून एक साथ चिपका के उनको सेट करने वाली हूँ। और उसके बाद मुझे घर का झाड़ू निकालना है और फिर उसके बाद दूध गर्म करना और फटाफट से खाना बनाना है। मैं सोच रही हूँ कि मैं खाना पहले बना देती हूँ जल्दी से, ताकि फिर मुझे रेडी होना रहेगा और बस सेलिब्रेशन ही रहेगा। तो प्लान तो मेरा यही है कि पहले खाना बना देते हैं, फिर खाना खा लेंगे हम लोग और फिर उसके बाद केक कट करेंगे।
सारी डेकोरेशन कंप्लीट होने के बाद मैं आ गई हूँ बाहर यहाँ पर मेरी जेठानी जी से बातें करने के लिए। बच्चे यहाँ पर बाहर खेल रहे हैं और अब मैं जाऊँगी वापस घर में खाना बनाने के लिए और यहाँ पर मेरी सासू माँ बना रहे हैं हलवा और मैं इधर बना रही हूँ साइड में नींबू पानी सब बच्चों के लिए। और आज के इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। मिलेंगे आपसे फिर एक और नए ब्लॉग के साथ में। तब तक ये वाला ब्लॉग आप लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए राम राम।